जिसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि हाव शायन आप टीचर ये हुआ कि भी इन्नेट स्पिरिच्वल पार बढ़ाना चाहता है। और पूछता है कि क्या आप ठीक हो जिस पर चीफ पलादिन कहते हैं कि ये सेकिन अवेकनिंग की बज़े से बेहुश हुए हैं। जिन्ता की कोई बात नहीं है और इनका मैं ध्यान रखूंगा। तुम बस कल ट्रेशर हाउस में जाना और वहाँ अपने और वहाँ अपने लिए सूटेबल आइटम ढून लेना। वो हाँशन को वहाँ का पर्मिट बैच देते हैं और कहते हैं कि जो प्रेलीन मेरी राउंड्स में टॉप टेन में आया है उसको रिवाट के रूप में ये दे दिया जाता है जिसे तुमने अभी तक क्लेम नहीं किया है इसलिए जाओ और ले लो अब चीफ बला दिन ट्रे हाँशन की तरफ निकल जाता है और वहाँ वो गेट से एंट्री करने ही वाला होता है कि तब ही उसे किसी पावल आत्मी का औरा महसूस होता है जिस पर हाँशन कहते हैं कि हाँशन हूँ और अपने रिवार्ट कलेक्ट करने के लिए आया हूँ और ये मेरा टोकन है वो पा रहा था, वो बुढ़ा आदनी कहता है कि तुम मुझसे बशने की कोशिश कर रहे थे तो अब बचो, हौशन कहता है कि मुझे आपको उफेंड नहीं करना चाहिए था एल्डर कहता है कि तुम्हारा इस दुनिया में जीवित रहना ही मेरे लिए उफेंसिव है वो अपने सभी हत्यारों से हौशन को मारने ही वाला था कि तब ही वहाँ लॉड ओफ लीग आगर उसके कंदे पर हाथ रखकर उसे रोप देते हैं और उसके औरा को खत्म करके कहते हैं कि फिर से तुम यंग जनरेशन को परिशान करने लगे एल्डर उससे जड़कर महां से चला जाता है हौशन लॉड ओफ लीग को ग्रीट करता है और वो कहते हैं कि तुम चंता ना करो ये हमेशा से ही ऐसे रहा है तुम मेरे साथ चलो तुम मुझे क्रैंपा यांग बुला सकते हो वो दोनों अब अंदर जाते हैं और वहां कई सारे खजाने रखे हैं यहां कई सारे वेपन्स हैं जो हजारों सालों से यहां रखे हैं और ये सब ही अलाइंस के लिए हैं ये वेपन्स वेट कर रहे हैं कि कौन इनकी स्ट्रेंद को मैच करने वाला इनके पास आया हाउशन की स्वाट तूट गई थी इसलिए उसे स्वाट की बहुत ज़रूरत थी और उसे अब बेस स्वाट अपने लिए चुनने थी वो एक स्वाट चुनता है लेकिन उसे नहीं उठा पाता यहाँ स्वाट के प के बूल से बनी थी और हाउशन जब उसे लेने की कोशिश करता है तो उसे बहुत जादा जैमने को रहा यानि किलेंग औरा महसूस होता है और यह हाउशन को करप्ट कर सकती है इसलिए हाउशन इसे भी नहीं लेता अब वो और आगे पढ़ता है और एल्डर कहते हैं कि मैं ने तुम्हारे लिए एक suitable weapon चूस किया था, वो उसे एक mysterious painting दिखाते हैं, जो हाउशन को valley of riding spirits ले जाएगी, ये बहुत खास weapon है, और हजारों सालों से कहीं लोग इस weapon को challenge करने आए हैं, लेकिन वो इसे प्रात नहीं कर पाया है, हाउशन को इसको प्रात करने के लिए test देना प तो वो sword शायद कभी youth का मंजर नहीं देख पाएगी, हाउशन एक लग realm में आकर गिरता है, और वो समझ जाता है कि sword of miracles के test अब शुरू हो जाएंगे, उसे एक बत्थर पर लिखा हुआ दिखता है, कि ये waste दिल से पैदा हुआ है, और अब आगे बढ़ने लगता है, बैक् कदवर sword को आपस में merge करके तलबार बनाएगा, ताकि humanity फिर से over take कर सके, और उसे जब जब जरूरत बड़ी, तो अपने खून को भी इसमें लगा दिया, और फिर finally तलबार बनकर ready हो गई, इस sword के पास अपनी दो spirits, light और water है, जो इसे एक spiritual weapon मनाती है, इसलिए इसका नाम sword of miracle हाला कि कोई भी इसके दोनों spirits को use नहीं कर सकता है, जिसने ये sword बनाई थी, वो भी नहीं कर पाया था, demons को भी इस sword के बारे में जब पता चला, तो उन्होंने ये लेनी चाही, इसलिए 11 royal family ने इसे valley of riding spirits में seal कर दिया, और वो सही person का weight करने लगे, कोई नहीं जानता कि ये sword क कई सारे पत्थर की तलवार, जो समीन में कड़ी हुई है, वो हिलने लगती है, और हाउशन किसी एक तलवार को, और हाउशन किसी एक तलवार के ऊपर चड़ जाता है, और वो सभी sword, light की तरफ जानी लगती है, हाउशन समझ आता है कि ये कोई जरूर एक key है, इस game को crack करने की, वो तलवार पर उचलता हुआ सबसे आगे वाली तलवार पर जानी लगता है, हाउशन light को चीज कर रहा है, और वो कैसे ना कैसे करके, कहीं मुश्किलों का सामना करके, कहीं मुश्किलों का सामना करके आगे बढ़ रहा है, और फाइनली वो light को पाप्त कर लीता है, और स्टार की शेप में एक लॉक को देखता है और अपनी टोकन को वह इंसर्ट कर देता है वो जगे गलो कर जाती है और एक दोर को छोड़कर हर जगे से लाइट निकलने लगती है ये लाइट्स उस दोर के अंदर जाती है और वो दोर भी गलो कर जाता है हाउशन अब बाकी ला तो यह पर नीजे गिर जाता है, यानि एक बार start token इंसर्ट करने के बाद उसके पास limited time है, यह करने का, इसलिए वो फिर से insert करता है, और जल्दी जल्दी हर एक light ball को इखटा करके crystal के अंदर डालने लगता है, और फिर से time up हो जाता है, तो वो फिर से try करता है, कई बार कोज़ करने के बाद finally सभी light balls को अंदर डाल देता है, और crystal पूरी तरह से glow हो जाता है, लेकिन वहाँ कुछ change नहीं हुआ होता, जिस वजह से वो थोड़ा उदासा हो जाता है, लेकिन तभी उसे reflection में crystal की reflection देखती है, और वहाँ वो हाथ देखर एक और light ball को निकाल लीता है, और crystal क अंदर डाल देता है, और उसके डालते ही वो जगह पूरी तरह से glow हो जाती है, और वहाँ लेजर light निकलती है, जो बहुत दूर तक जाती है, हाउशन उसकी तरफ जाता है, लेकिन वहाँ नीचे तो खाई है, वो समझ नहीं पाता कि वो क्या करे, लेकिन वो याद करता है, कि कहा था कि ये जगह दिल से बनाई गई है, तो वो अपने दिल की सुनते हुए, अपने पैर को आगे रखता है, और वहाँ वो हवाँ में खड़ा हो जाता है, और वो खुश हो कर अब आगे बढ़ता है, और उस लेजर light के पीछे जाने लगता है, और वहाँ पॉडल से ह होते हुए, वो एक नई जगह पहुच जाता है, ये एक ultimate test है, और यहाँ वो जैसे ही आगे बढ़ता है, वहाँ काली कपड़े पहने हाउशान आ जाता है, यानि हाउशन को अब खुद से ही लड़ना होगा, डाक हाउशन तलवार लेकर हाउशन पर हमला कर देता है, और हा पिसोड यहीं कादम हो जाता है,